माननीय सभापति महोदय, माननीय 24 सदस्यों ने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की डिमांड्स पर चर्चा में भाग लिया।
Thawar Chand Sethi जी को बोलते हैं।
मैं उन सबका आभार व्यक्त करता हूं और एक एक के नाम से अलग अलग जो मुद्दे उठाए थे उनका एक ही साथ जवाब देने का प्रयास करूंगा, क्योंकि बहुत सारे विषय एक माननीय सदस्य ने उठाए तो दूसरों ने भी वही उठाए, इस प्रकार के बहुत ओवरलैपिंग है। तो मैं कुल मिलाकर जो माननीय सदस्यों ने सुझाव दिए हैं उन सब के बारे में एक साथ संयुक्त रूप से जवाब देने की कोशिश करूंगा। मैं सदन को बताना चाहता हूं कि सरकार अंबेडकर जी के प्रति, भारत के संविधान के प्रति प्रतिबद्ध है और भारत के संविधान में जो उल्लेख है, जो प्रावधान है, उन पर अमल करने के लिए तत्पर हैं। वो हमने करने का प्रयास भी किया है। हम मानते हैं कि सामाजिक न्याय तभी हो सकता है तब प्रत्येक व्यक्ति को आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक, बौद्धिक, मानसिक, राजनीतिक और अन्य अन्य प्रकार की जो सुविधाएं होती है उसका सुख प्राप्त हो और उन सुखों को प्राप्त करने के लिए उसको सुअवसर मिले। हम इस बात को भी मानते हैं कि जिस व्यक्ति ने जन्म लिया है उसको जीने का हक है। अगर वो गरीब से गरीब है, शारीरिक दृष्टि से भी असक्षम है, तो भी उसको जीने का हक है और जीने का हक सभी उच्चस्थ जीवन जीने वाले लोगों के बराबर का है। और इन सब बातों को ध्यान में रख करके हमने इन 2 वर्षों में बहुत कुछ करने का प्रयास किया है। हम ये मानते हैं कि सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक, राजनीतिक, मानसिक और आत्मिक सुख तभी मिलता है जब व्यक्ति को सब प्रकार का सुख मिले। हमने दो दृष्टिकोण को ध्यान में रख के कार्य योजना बनाई है। एक तो विकास कार्य और दूसरा सामाजिक सुरक्षा की दृष्टि से और उसको सम्मान देने की दृष्टि से। तो विकास की दृष्टि से जो योजनाएं हैं, अधोसंरचना और ये और सब, उसके लिए जो बजट प्रावधान किया उसके अनुसार हमने खर्च करने की कोशिश की है। पर भावनात्मक उनको सम्मान मिले, जो ऊंच नीच और छुआछूत का वातावरण था वो जल्दी से जल्दी मिटे, इस बात को ध्यान में रखकर हमने ये महसूस किया कि अभी तक अंबेडकर जी की सोच को देश की जनता के सामने सही दृष्टिकोण से पहुंचाने का काम नहीं हुआ है और अंबेडकर जी की सोच सही दृष्टिकोण को ध्यान में रख करके गांव-गांव, गली-गली में पहुंचे और लोगों के मन मस्तिष्क में उतरे, ताकि तेज गति से सामाजिक समरसता आ जाए। आजादी के बाद <clears throat> ये महसूस होने लगा, एक वर्ग सोचता है कि अंबेडकर जी तो हमारे हितैषी हैं, दूसरा वर्ग सोचता है कि अंबेडकर जी तो उनके थे, हमारे लिए तो वो कुछ नहीं, हमारा तो विरोध किया उन्होंने। वास्तव में ये बात नहीं है। अंबेडकर साहब देशभक्त, सर्वव्यापी, सर्वस्पर्शी और देश के लिए थे, देश के लिए सर्वस्व न्योछावर उन्होंने किया। मैं एक नहीं अनेक उदाहरण दे सकता हूं। वो लंदन में पढ़े, वो अमेरिका में पढ़े और उच्चतम डिग्रियां, और वो भी 2 दर्जन से अधिक डिग्रियां। और भारत में छुआछूत का वातावरण, भेदभाव का वातावरण, ऊंच नीच का वातावरण, तालाब से पानी नहीं पीने देंगे, मंदिर दर्शन नहीं करने देंगे, इस प्रकार का वातावरण था। अमेरिका और ब्रिटेन में तो ऐसा कुछ था ही नहीं।
बिहार में।
और इतनी इतनी डिग्रियां प्राप्त करने के बाद अगर वो चाहते तो वहीं कहीं बड़े से बड़े पद पर नौकरी कर सकते थे या वहां भी राजनीति में रह करके कुछ कर सकते थे, पर उन्होंने निर्णय ये लिया कि भारत में ये सभी प्रकार की विषमताएं हैं और इन विषमताओं को दूर करने की बहुत आवश्यकता है। इसलिए उन्होंने न अमेरिका में रहना पसंद किया, न लंदन में या ब्रिटेन में, भारत में आकर के इन विषमताओं को दूर करने का प्रयास किया। और योग संयोग उनको भारत का संविधान बनाने के लिए ड्राफ्ट कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त किया। उन्होंने जो ड्राफ्ट बनाया और उसको जो अंतिम स्वीकृति दी उसमें लगभग 289 लोग थे, सब महापुरुष थे, देश को आजाद कराने के लिए सबने कुर्बानी दी थी। उन सब लोगों ने सर्वसम्मति से इसको बनाया और वो 26 जनवरी 1950 से लागू भी हुआ। अगर हम गंभीरता से विचार करें तो उस पर अमल करने के काम में कहीं न कहीं जो गति तेज रहना चाहिए थी वैसी तेज गति नहीं रही, गति धीमी हुई और उस कारण से विकृतियां पैदा होने लगी और इन वर्गों के लोगों को ऐसा लगने लगा कि भारत का संविधान लागू जरूर हो गया पर संबंधित सरकार उसको ठीक से अमल नहीं कर रही है और फिर परिस्थितियां अलगाववाद की ओर बढ़ने लगी।
हम ये महसूस करते हैं कि देश में समता आना चाहिए और उसमें से ही समरसता आएगी और समरसता के बाद ही विश्व शांति की परिकल्पना सफल हो सकती है, नहीं तो नहीं हो सकती है। हम ये भी सोचते हैं कि अलगाववाद के आधार पर, वर्ग संघर्ष के आधार पर ये नहीं आना चाहिए, समन्वय के आधार पर आना चाहिए। समता समन्वय के आधार पर आएगी तो ज्यादा हितैषी होगी, देश के हित में भी होगी, समाज के हित में भी होगी और सबके हित में होगी। इस दृष्टिकोण को ध्यान में रख करके मैं बजट की चर्चा करूंगा। उसके पहले ये जरूर निवेदन करना चाहूंगा कि अंबेडकर साहब की 125वीं वर्षगांठ 2015 से लेकर अप्रैल 2016 तक मनाई गई। मुझे बहुत खुशी है, साल भर अंबेडकर जयंती मनाने का निर्णय लिया। देश के सभी राज्यों में अंबेडकर जयंती मनाई गई, भिन्न भिन्न कार्यक्रम आयोजित हुए। भारत सरकार ने डाक टिकट भी जारी किया, पहले भी डाक टिकट जारी हुआ था पर फिर डाक टिकट जारी हुआ। और हिंदुस्तान की आजादी के बाद पहली बार 10 रुपए का और 125 रुपए का अंबेडकर जी के चित्र के साथ सिक्का भी जारी किया, यह भी पहली बार हुआ। इसके साथ ही साथ नहीं, मैं आगे बता रहा हूं ना, मैं दो पहलू है भाई साहब, दो पहलू है, एक उसको सम्मान देना और एक उसका आर्थिक विकास करना, उसी के आधार पर बता रहा हूं।
व्यापारी बनाना भी क्षमता है भैया।
उसके साथ ही साथ
1.25 लाख लोगों को व्यापारी बनाया जा रहा है।
दलित का,
प्लीज बैठिए, बैठिए प्लीज।
उसके साथ ही साथ हमने ये भी सोचा कि जहां जहां अंबेडकर साहब जाकर के पढ़े थे वहां 100 बच्चों को जो दलित वर्ग से संबंधित है और पीएचडी कर रहे हैं, एमफिल कर रहे हैं, मेरिट में है, उनको वहां भेजा जाए। 25-25 के समूह में हमने उन स्थानों पर भेजा जहां अंबेडकर साहब पढ़े थे और वो सुखद अनुभव लेकर के आए और समता की जो सोच है उसको आगे बढ़ाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। हिंदुस्तान की आजादी के बाद पहली बार 26 जनवरी 2016 को अंबेडकर जी के जीवन परिचय के आधार पर राजपथ पर जो गणतंत्र दिवस समारोह होता है उसमें झांकी निकालने का भी काम किया। ये आजादी के बाद पहली बार हुआ है। ये भावनात्मक उन सभी अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े वर्ग के लोगों के सम्मान के लिए जरूरी है, इसलिए हमने ये करके दिखाया है। और अंबेडकर जी से संबंधित जो 5 प्रमुख स्थान है, अंबेडकर जी की जन्मस्थली, अंबेडकर साहब की शिक्षा स्थली, अंबेडकर साहब की दीक्षा भूमि और अंबेडकर साहब का जहां महापरिनिर्वाण हुआ था 26 अलीपुर रोड, उसको तथा अंतिम संस्कार स्थल को इस सरकार ने पंच तीर्थ का दर्जा देकर के भारत के राष्ट्रपति जी के अभिभाषण में भी इसका उल्लेख किया और इन सब पांचों को संरक्षित करने, विस्तार करने और आधुनिकतम सुविधा युक्त स्मारक बनाने का निर्णय लिया और इन सब का भूमि पूजन होकर के काम प्रारंभ भी हो गया है। लंदन में जहां अंबेडकर साहब पढ़ते थे और जिस मकान में रहते थे, महाराष्ट्र की सरकार ने और प्रधानमंत्री जी ने बातचीत करके उसको खरीदा, राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया। 26 अलीपुर रोड, अटल बिहारी वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री थे उस समय, वो निजी संपत्ति थी, उसको खरीद करके अंबेडकर राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया। चैत्य भूमि का विस्तार करने के लिए वहां पड़ोस में इंदू मिल जो 40 साल से बंद थी, उसकी जमीन अधिग्रहित करके उसको भी विस्तारित करने के लिए 275 करोड़ की लागत की योजना बनाई। फिर अंबेडकर जी की सही सोच देश और दुनिया के लोगों के सामने जाए, इसलिए हमने अंबेडकर प्रतिष्ठान की तरफ से ये जो 15 जनपथ है ली मेरिडियन होटल के बगल में 195 करोड़ की लागत से अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान शोध केंद्र स्थापित किया है। और मेरी ऐसी सोच है, सरकार की ऐसी सोच है कि ये जब अनुसंधान केंद्र चालू होगा तो आने वाले 2, 4, 5 सालों में अंबेडकर जी की सही सोच देश और दुनिया में जाएगी और निश्चित रूप से कटुता का वातावरण, भेदभाव, छुआछूत का वातावरण समाप्त होकर के समता का वातावरण बनेगा और उससे समरसता आएगी। एक नहीं अनेक उदाहरण मैं दे सकता हूं। मैंने बताया 26 अलीपुर रोड, अंबेडकर साहब का देहांत हुआ था यहां दिल्ली में, अंतिम संस्कार की यहां अनुमति नहीं मिली तो चैत्य भूमि में हुआ था, परंतु इस स्थान को स्मारक बनाने के लिए अटल जी ने उस जमीन को लेकर के और स्मारक घोषित किया था। 2002 से लेकर के 2014 के पहले किसी ने भी उसको स्मारक बनाने की घोषणा नहीं की। अनुसूचित जाति वर्ग के लोग, दलित वर्ग के लोग मांग करते रहे पर वो नहीं हुआ था। नरेंद्र मोदी साहब की सरकार ने 21 मार्च को 100 करोड़ की लागत से वहां भव्य स्मारक बनाने का निर्णय लिया, उसका भूमि पूजन किया और निर्माण कार्य चल रहा है। मैं ये बताना चाहता हूं कि आर्थिक विकास के साथ साथ, राजनीतिक विकास के साथ साथ उनको सामाजिक सुरक्षा और सम्मान देने की महती आवश्यकता है और ये उनको सम्मान देने के लिए हमने कदम उठाए और इस कदम की सारे देशवासी और विशेषकर दलित वर्ग के लोग, अनुसूचित जाति वर्ग के लोग प्रशंसा कर रहे हैं। हमने जब ये निर्णय लिया तो एक नहीं अनेक प्रशंसा पत्र हमको प्राप्त हुए हैं और ये पंचतीर्थ और ये सब हमने करने का काम किया। इन सब कामों को करने के लिए दलित वर्ग लंबे समय से मांग कर रहा था परंतु 60 वर्ष जो सरकार में थे उन्होंने इस दिशा में कुछ नहीं सोचा, कुछ नहीं किया, भारत रत्न नहीं दिया, सेंट्रल हॉल में चित्र नहीं लगाया। हमने ये कहा कि भाई हमने तो मांग की, हमने तो मांग की, लंबे समय से मांग कर रहे हैं, सब लोग मांग कर रहे हैं, आपको मौका था, आपने क्यों नहीं किया? हमको मौका मिला है, हमने करके दिखाया है और इसलिए आज का ये दलित वर्ग हमारी इन सब बातों से प्रसन्न है और प्रधानमंत्री जी को बधाई दे रहे हैं। जहां तक बजट का सवाल है, बजट में माननीय सदस्यों ने कहा है बजट में कटौती हुई है, मांग अनुसार बजट नहीं मिला है। मैं इस बात को स्वीकार करता हूं कि छात्रवृत्ति के दृष्टिकोण को ध्यान में रख करके जो छात्रवृत्ति देना चाहिए और उसके लिए जितनी धन चाहिए वो हमने मांग की थी, परंतु उतनी नहीं मिली। परंतु मैं ये कहता हूं कि पिछले वर्षों की तुलना में बजट में बढ़ोतरी हुई है, किसी भी मद में पैसा कम नहीं हुआ है। पिछले वर्ष का बजट देख लो, अभी का बजट देख लो और उसके पहले के बजट देख लो, उसमें मैंने कागज में नहीं, वास्तव में बढ़ोतरी हुई है, वास्तव में बढ़ोतरी हुई है। मेरे विभाग में अनुसूचित जाति वर्ग आता है, मेरे विभाग में ओबीसी वर्ग आता है, मेरे विभाग में विकलांग वर्ग आता है, भिक्षावृत्ति करने वाले लोगों को भिक्षावृत्ति से मुक्त कराना ये आता है, नशा मुक्ति की योजना आती है, सीनियर सिटीजन की योजना आती है, किन्नर समुदाय की योजना है, और ऐसा सामान्य वर्ग जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करता है, इन सब वर्गों के लिए पिछले वर्षों की तुलना में इनसे संबंधित जितनी भी मदें हैं उन सब में बढ़ोतरी हुई है। समयाभाव के कारण मैं वो आंकड़े पढ़ने की स्थिति में नहीं होनी, तो मेरे पास सब है। जहां तक एससी सब प्लान का मामला आया, सामने से जो बोल रहे हैं माननीय सदस्य और ये, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि आपके कार्यकाल का बजट देख लो, आपके कार्यकाल के बजट की तुलना में बजट में भी बढ़ोतरी हुई और जो खर्चा किया हमने इन 2 साल में 2009 से लेकर के 2014 तक, अर्थात 5 सालों में कांग्रेस की सरकार ने या जो भी सरकार रही है उसने जितना खर्च किया था उसका 50% से ज्यादा हमने 2 साल में खर्च किया है, और आने वाले 3 साल और जब होंगे तो उनसे कई गुना हम ज्यादा खर्च करने की स्थिति में होंगे। एससी सब प्लान की बात आई, एसटी सब प्लान की बात आई, एससी सब प्लान की बात आई, एसटी सब प्लान की बात आई। मैं माननीय सदस्यों से निवेदन करना चाहता हूं, प्रार्थना करना चाहता हूं, ईमानदारी से पिछले 10 साल के बजट के आंकड़े देख लें।
2013-14 तक एससी सब प्लान में बहुत कम पैसा मिलता था। जो आबादी के मान से पैसा देने की बात कर रहे हैं, उनके समर्थन से चलने वाली सरकार, उनकी पार्टी की सरकार, उस समय का जो एवरेज था वो 7.5% से ज्यादा नहीं था। मिलना चाहिए था 15%, मिला 7.5%। 2014-15 में हमने जो बजट प्रावधान किया था उसके आधार पर 10.75% की धनराशि हमने दी थी और उसके बाद पिछले साल उसमें जरूर कमी आई थी। और कमी का एक प्रमुख कारण यह था कि भारत सरकार ने 14वें वित्त आयोग की रिपोर्ट को मान करके जो राज्यों को केंद्र का अंश 32% पहले दिया जाता था उसको 42% कर दिया, अर्थात 10% बढ़ा दिया। उसके अतिरिक्त 5% धनराशि लोकल बॉडीज के लिए, स्थानीय निकायों के लिए अलग से दे दी, 2% पंचायती राज व्यवस्था के लिए दे दी। टोटल मिलाकर के 17% धनराशि राज्य सरकारों को पहले की तुलना में ज्यादा दी गई और इस कारण से एससी सब प्लान में, एसटी सब प्लान में मामूली सी कमी आई थी। और हमने आग्रह किया था राज्य सरकारों से कि आपको ज्यादा पैसा मिला है, आप इसकी भरपाई वहां से करने की कोशिश करें। पर इस बार मैं आपको खुशी के साथ बताता हूं, पिछले टाइम था 30,000 करोड़ एससी सब प्लान में, इस बार हमने प्रावधान किया है 38,800 से अधिक की धनराशि का प्रावधान किया है। आंकड़े उठा करके देख ले, जिनकी सरकार 60 साल से थी, 10% से ज्यादा का एवरेज कभी भी उनके टाइम पर नहीं रहा है। कुछ माननीय सदस्यों ने, हमारा प्रयास है कि आबादी के मान से मिले, डाइवर्जन नहीं हो, सही उपयोग हो, उसके लिए हम सतत निगरानी भी करते हैं। आवश्यकता होगी तो कुछ नियम कानून कायदे का प्रावधान करने का भी विचार कर रहे हैं, आगे बढ़ेंगे। पर मैं आपको निवेदन करना चाहता हूं कि हमने पिछले वर्षों की तुलना में हर क्षेत्र में यह सब काम करके दिखाया है। मेरे विभाग में एक प्रमुख रूप से विकलांग वर्ग सशक्तिकरण विभाग भी है, जिसका नाम आजकल दिव्यांग नाम से पॉपुलर हो गया है। हमारे विभाग में अभी तक भी शासकीय स्तर पर विकलांग सशक्तिकरण नाम है, पर हम जहां जाते हैं वहां दिव्यांग नाम से कार्ड भी छपते हैं, कार्यक्रम भी होते हैं। उन वर्गों के लिए भी पहले की तुलना में पिछले वर्ष 2014-15, 2015-16 और 2016-17 में बजट में बढ़ोतरी हुई है। हमने उसमें विकलांगों के सशक्तिकरण के लिए कार्य योजना बनाई।
पहले भी विकलांगों को उपकरण बांटने का प्रावधान था, कब बढ़ता था, कहां बढ़ता था, कैसा बढ़ता था, कितना बढ़ता था, कुछ पता नहीं रहता था। हमने तीन उद्देश्यों को लेकर के सार्वजनिक रूप से ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, माल जो हम दे रहे हैं लाभार्थियों को उसकी क्वालिटी कैसी है और उसके साथ ही साथ उसमें कहीं लीकेजेस तो नहीं है। हम ऐसे सार्वजनिक आयोजन करते हैं और अभी तक हमने इन 2 सालों में 1836 कैंप आयोजित किए, उसमें 1000 से अधिक लाभार्थी और 1 करोड़ से ज्यादा की धनराशि वाले 106 कैंप आयोजित किए। उसमें मैं स्वयं गया हूं और बाकी मैं राज्य मंत्री जी और अधिकारी कर्मचारियों ने वो किए हैं। मैं पूछना चाहूंगा कि हमने 1836 कैंप आयोजित किए और 3.5 लाख लोगों को उपकरण बांटे। आप जिनकी बात कर रहे हो या जो पहले सरकारें थी, जरा उनसे आंकड़ा पूछ लो। योजना तो बहुत पहले से चल रही है, उस समय ऐसा क्यों नहीं हुआ? फिर हम जितने हमारे विभाग में मैंने जो वर्ग बताए उन सभी वर्गों के वित्त विकास निगम भी है। अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम है, सफाई कर्मचारी वित्त विकास निगम है, पिछड़ा वर्ग वित्त विकास निगम है और विकलांग वित्त विकास निगम है। हमने इन सब वित्त विकास निगमों के माध्यम से संबंधित वर्ग के लोगों को प्रशिक्षण भी दिया है और वो प्रशिक्षण की संख्या लाखों में है और प्रशिक्षण के बाद उनको स्वावलंबी बनाने के लिए सस्ते ब्याज की दर पर 4% और वार्षिक ब्याज की दर 4 और 5% वार्षिक ब्याज की दर पर हजारों लाभार्थियों को ऋण सुविधा उपलब्ध कराई है, लाखों की राशि उनको उपलब्ध कराई है। कोई कारोबार कर रहा है, कोई दुकान लगा रहा है, कोई हैंडलूम बना रहा है, कोई खिलौने बना रहा है, कोई क्या बना रहा है। जो प्राचीन अर्थव्यवस्था थी लघु उद्योग, कुटीर उद्योग की, उसको बढ़ावा देने के लिए हमने काम किया है। विकलांग जनों के लिए भी हम प्रशिक्षण देते हैं और यही सारी सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। हमने विकलांगता के क्षेत्र में लगभग 50,000 लोगों को वर्षों में के साथ स्वावलंबी बनाने का भी काम किया है और विकलांगों के लिए 3% आरक्षण की व्यवस्था भी है भारत सरकार के मंत्रालयों में, राज्य सरकार के मंत्रालयों में भी है। बैकलॉग को पूरा करने की दृष्टि से हमने विशेष भर्ती अभियान चलाया और पिछले 1.5-2 वर्षों में जितनी वैकेंसियां थी उसकी आधे से अधिक अर्थात 9,000 से अधिक की हमने रिक्त स्थानों की पूर्ति की है। और तकलीफ उसमें एक है, चाहे एससी के बैकलॉग हो या विकलांगता के क्षेत्र में लोग काम करते हैं उनकी रिक्त स्थानों की पूर्ति का सवाल हो। पहले क्या हुआ, टोटल कितने विकलांग है तो उसका परसेंटेज जैसे 3 हुआ, इतने पद होना चाहिए। पर आज के पहले की सरकार 5 साल पहले तक इन नियमों का पालन करने की बजाय उसकी पूर्ति सामान्य वर्ग से भी करती रही है। एससी वर्ग में भी ऐसा होता रहा, एसटी वर्ग में भी कई बार होता रहा है। इस कारण से, और आजकल एक नियम बन गया वैकेंसी बेस्ड, जो वैकेंसी होगी उसके आधार पर करेंगे। तो इन कठिनाइयों को दूर करने की दृष्टि से भी हम बहुत कुछ करने का प्रयास कर रहे हैं। फिर मेरे विभाग में सीनियर सिटीजन और जैसा मैंने बताया कि नशा मुक्ति की योजना भी है। हम नशा मुक्ति के लिए नेहरू युवा केंद्र के माध्यम से अभियान चला रहे हैं। हमारे विभाग के अधिकारी भी करते हैं, एनजीओ भी करते हैं। सीमावर्ती राज्यों में इसकी समस्या ज्यादा है, वहां हम उन समस्याओं का समाधान करने के लिए भी कार्य योजना कर रहे हैं। हमारे नशा मुक्ति केंद्र भी हम चला रहे हैं और हमको खुशी है कि हम अनेक लोगों को नशा मुक्त करने में सफलता प्राप्त करने में सफल हुए हैं। इसके साथ ही साथ वृद्धजन की नीति बनाने का काम अंतिम चरण में है। मैं सोचता हूं अगले 6 महीने में नशा मुक्ति नीति भी और किन्नर समुदाय के लिए हम नया कानून भी बना रहे हैं। नया कानून कोशिश हम करेंगे कि इसी साल के अंदर अंदर पारित हो जाए और उनको भी वो सारी सुविधाएं मिलने लगे। मैं एक बात और कहना चाहता हूं, विकलांग जनों को, छात्र छात्राओं को पहले पढ़ने के लिए छात्रवृत्ति नहीं मिलती थी। हमने 2014-15 से छात्रवृत्ति देना प्रारंभ किया है और 15-16 में अनेक छात्र छात्राओं को वो स्कॉलरशिप देने का भी काम किया है। फिर हम प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप देते हैं, पोस्ट मैट्रिक देते हैं, विशेष योग्यता के लिए स्कॉलरशिप देते हैं, ओवरसीज स्कॉलरशिप देते हैं और नेशनल फेलोशिप योजना के अंतर्गत भी जो पीएचडी वगैरह करते हैं उनको ये सारी सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। बहुत सारे माननीय सदस्यों ने कहा था कि बीमारी के लिए इलाज की सुविधा भी देना चाहिए। मैं खुशी के साथ कहता हूं कि मेरे आने के बाद 2014-15 में लगभग 45 लोगों को जिसके आवेदन मेरे पास आए, हमने चिकित्सा सुविधा के लिए उनको लाखों रुपए उपलब्ध कराए और इस वर्ष 15-16 में 62 लोगों से अधिक को हमने जितना एस्टीमेट डॉक्टर ने बना के दिया था और उनके आवेदन के साथ आया था वो सारी राशि स्वीकृत की है। मेरे पास इस काम के लिए पैसे की कोई कमी नहीं है। मैं सांसद महोदय से निवेदन करना चाहूंगा कि उनके क्षेत्र में मेरे विभाग से संबंधित वर्ग के कोई लोग आते हैं और वो बीमार है और चिकित्सा सुविधा करना चाहते हैं, आवेदन भिजवाएंगे, मैं जरूर मंजूरी दूंगा। इसके साथ ही साथ सामाजिक सुरक्षा की दृष्टि से और इनके साथ अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों के साथ जो अन्याय, अत्याचार और उत्पीड़न की घटनाएं होती है, उनको दूर करने के लिए अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण 1989 से जो बना था, उसमें बहुत सारी खामियां थी। उन खामियों को दूर करने के लिए हमने नया विधेयक लाया था। मैं धन्यवाद देता हूं, लोकसभा से उसको पारित किया, राज्यसभा ने भी उसको पारित किया और 1 जनवरी 2016 से वो अधिसूचित हो गया, राजपत्र में आया। फिर 26 जनवरी 2016 से उसको लागू कर दिया गया और अभी 14 अप्रैल अंबेडकर जी की जयंती से उसके कानून भी देश में लागू हो गए और उसके कारण जमीन आसमान का अंतर आएगा। उनको लाभ मिलने के लिए, उनको सम्मान देने के लिए पहले जो कानून था उसमें इस बात के लिए अब प्रावधान नहीं था। अगर कोई किसी की मूछ काट दे, मूछ मुड़ दे, सिर मुड़ दे, काला मुंह कर दे, जूतों का हार पहना दे, निर्वस्त्र कर दे, सड़क पर घुमा दे, उसको बेइज्जत करे, घोड़े पर बैठकर या घोड़ी पर बैठकर बारात नहीं निकालने दे, बड़े बड़े आयोजन करते हैं तो जुलूस नहीं निकालने देते हैं, चुनाव से रोकते थे। इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे प्रावधान ऐसे हैं जिसके कारण उनके साथ उत्पीड़न की घटनाएं घटती थी, पर वो कानूनी दायरे में नहीं आता था, उनके साथ अन्याय होता था और बहुत सारे लोग धर्म परिवर्तन करते थे। मिर्चपुर और बगाना हरियाणा की घटनाएं इसका बड़ा उदाहरण है और वहां उनके साथ न्याय नहीं मिला, रिपोर्ट तक नहीं हुई। आज भी वो हमारे पास आते हैं, हम उनको न्याय दिलाने की कोशिश कर रहे हैं और उनको जब न्याय नहीं मिला तो उन्होंने धर्म परिवर्तन भी कर लिया था। ये सामने बैठे वाले लोग उन्हीं की सरकार थी, न्याय क्यों नहीं दिलवाया, हम पूछना चाहते हैं। मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं, उनको सबको मालूम है। मिर्चपुर वाले गांव छोड़कर आज भी दिल्ली में या इधर उधर रहने के लिए मजबूर है, क्यों है हम पूछना चाहते हैं। उस समय क्यों नहीं बोलते हैं? फिर आजकल वो राजनीतिक पार्टी जो सत्ता में थी और इधर बैठा करती थी, बुरी हार हुई, करारी हार हो गई, 44 की संख्या रह गई, जमीन अपने नीचे की खसक गई। अब उनको सब याद आने लगा और याद आने लगा तो क्या कर रहे हैं, दलितों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं, भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। और यही कारण है कि हैदराबाद की घटना को जानबूझ करके जाति की ओर बढ़ाने की कोशिश की, वर्ग संघर्ष की स्थिति पैदा की, वर्ग में बांटने की कोशिश की और गांव देश के दलितों को भ्रमित करने की कोशिश की।
अरे वो तो दलित भी नहीं था,
मैं पूछना चाहता हूं, जयप्रकाश जी, आप निवेदन करता हूं आपसे बैठो।
अरे वो दलित नहीं था।
मैं पूछना चाहता हूं, आदरणीय खड़गे साहब आए यूपीए की सरकार के टाइम, उसी हैदराबाद यूनिवर्सिटी में 2006 से लेकर 2014 तक 11 छात्र छात्राओं ने हत्या की, आत्महत्या की। मेरे पास उनके नाम है, उसमें से 3 एससी के थे, 3 एसटी के थे, बाकी ओबीसी के थे और बाकी जनरल के थे। यहां से बहुत सारे राजनीतिक दलों के मुखिया वहां गए, कांग्रेस पार्टी के राहुल जी गए, राहुल गांधी साहब, और दूसरे लोग भी गए। मैं पूछना चाहता हूं, 11 लोगों ने आत्महत्या की थी, 11 छात्र छात्राओं ने हत्या की थी, आत्महत्या की थी, उस समय कोई क्यों नहीं गया? और आज जाकर के केवल जातिवाद क्यों भड़काने की कोशिश कर रहे हैं? ये जातिवाद भड़काना और लोगों को देशद्रोही गतिविधियों में संलग्न लोगों के साथ भेजने की कोशिश देश हित में नहीं है। मैं कांग्रेस वालों से विशेष प्रार्थना करता हूं कि कांग्रेस का इतिहास रहा है देश को आजाद कराने में, उन्होंने आजाद किया, आप आजादी को अक्षुण्ण रखने के लिए उनके बताए हुए मार्ग पर चलो। महात्मा गांधी जी के कांग्रेस का जो अनुसरण है वो करो। आजकल की कांग्रेस में गांधी जी तो बहुत आ गए, परंतु महात्मा गांधी वाली कांग्रेस नहीं है। हर क्षेत्र में उन्होंने भारत के संविधान का उल्लंघन करने की कोशिश की। मैं पूछना चाहता हूं, भारत के संविधान में जिन जिन बातों का उल्लेख किया गया है उन बातों पर अमल करने के लिए उन्होंने क्यों कोशिश नहीं की गई?
यील्ड कर, आप यील्डिंग?
सर मैं नहीं, मैं यील्ड नहीं हो रहा हूं Sir, मैं यील्ड नहीं हो रहा हूं
He is not yielding. He is not yielding.
Sir. Sir
You will not.
अगर खड़गे साहब उस बात का जवाब देते हो तो मैं यील्ड करता हूं कि Hyderabad की यूनिवर्सिटी में उनका कोई नेता इसके पहले क्यों नहीं गया?
Kharge ji, let him finish his speech.
11 छात्रों ने आत्महत्या की थी, उसका जवाब अगर देते हो तो मैं बैठने के लिए तैयार हूं, नहीं तो उनको मेरी बात सुनना चाहिए सर, मेरी बात सुनना चाहिए। अगर उनके पास कोई जवाब है, सोनिया गांधी या राहुल गांधी जी वहां क्यों नहीं गए थे इसके पहले, अभी क्यों जाकर के इस प्रकार की कर रहे हैं? सर मैं एक बात और बताना चाहता हूं सर, एक बात और बताना चाहता हूं मैं। हमने ऐसे लोग जो डी नोटिफाइड ट्राइब में आते हैं, हमने ऐसे लोग जो घुमंतु श्रेणी में आते हैं, घुमंतु जाति में आते हैं, डी नोटिफाइड ट्राइब में आते हैं, उन्होंने संकल्प लिया था देश की आजादी के पहले। महाराणा प्रताप जब हारे थे अकबर से, तब संकल्प लिया था कि हम चित्तौड़ को आजाद कराएंगे, तब जब तक आजाद नहीं होगा हम घर में नहीं रहेंगे, दिया नहीं जलाएंगे, घर बना के नहीं रहेंगे। उन लोगों की समस्याएं लंबे समय से वो अपनी समस्याओं को समाधान के लिए मांग करते रहे, पर उधर वाली जो सरकार थी पहले, उन्होंने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया। हमने उसके लिए एक आयोग बनाया, दादा इदाते की अध्यक्षता में आयोग बनाया है और हमने उनको ये मुद्दे दिए हैं कि आप डी नोटिफाइड घुमंतु जाति में कौन कौन जातियां आती हैं उनका सर्वे करें। वो देशव्यापी सभी राज्यों में जाकर के सर्वे कर रहे हैं और सर्वे के साथ साथ वो रिपोर्ट देंगे। रिपोर्ट देंगे उसके पहले हमने तय कर दिया है कि उन समुदायों से संबंधित छात्र छात्राओं को हम वो सारी सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे जो एससी के छात्रों को मिल रही है, एसटी के छात्रों को मिल रही है, ओबीसी के छात्रों को मिल रही है। इसी प्रकार से किन्नर समुदाय से संबंधित वर्ग के लोगों को भी हम ये सुविधा देने का प्रयास कर रहे हैं। माननीय सभापति महोदय, मैं जिन जिन माननीय सदस्यों ने बहुत सारी बातें उठाई थी उसमें एक महेंद्र सिंह जी यहां शायद अभी नहीं है, उन्होंने एक बात का उल्लेख किया था और संतोष सिंह जी ने भी उल्लेख किया था कि उन्होंने मुझे एक पत्र दिया था, मैंने उनको एक्नॉलेजमेंट तो दिया था परंतु बोले काम नहीं हुआ। मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं, उस पत्र का आखिरी पैराग्राफ आप पढ़ लें। उस पैराग्राफ में मैंने लिखा था कि अगर राज्य सरकार प्रस्ताव भेजेगी और आप प्रस्ताव भिजवाएंगे तो मैं जरूर उस पर कार्रवाई करूंगा। मैं कहना चाहूंगा कि आज तक न उन्होंने न वहां की सरकार ने कोई प्रस्ताव भेजा है। प्रस्ताव आएगा, मैं उस पर कार्रवाई करने का उनको फिर आश्वस्त करता हूं, विश्वास दिलाता हूं। इसी प्रकार से धर्मेंद्र सिंह जी ने एक बात उठाई थी और ये कहा था कि उन्होंने लोकसभा में एक प्रश्न पूछा था अतारांकित और उसका उत्तर आया था, वो उत्तर सही नहीं था। मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि अगर सही उत्तर नहीं आता है तो नियम प्रक्रिया है उसके विरुद्ध काम करने के लिए, कार्रवाई करने के लिए वो आपको लिख करके देंगे, आप हमको जो आदेश देंगे वो हम पालन करेंगे। पर उसके बाद भी मैं बताना चाहता हूं, चूंकि सामूहिक जिम्मेदारी है इसलिए मैं इस बात को स्वीकार करता हूं। प्रश्न उन्होंने पूछा था कार्मिक प्रशासनिक मंत्रालय से और वहां से वो जवाब गया था। मैं कार्मिक प्रशासनिक मंत्रालय से इस संबंध में संपर्क करूंगा और उनकी जो आशंका है उसको दूर करने का प्रयास करूंगा। बहुत सारे माननीय सदस्यों ने अनेक प्रकार की मांग की है। मैं उनको बताना चाहता हूं कि मैंने उन सब मांगों पर पहले से ही कार्य योजना बना करके काम पर करना प्रारंभ किया है। हरियाणा के माननीय चौटाला साहब ने कहा था और उत्तर प्रदेश का भी विषय आया और राज्यों का भी विषय आया। मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप में हरियाणा भारत सरकार से अभी तक कभी भी कोई पैसा नहीं लेता है, न प्रस्ताव भेजता है। उनकी कोई अलग योजना है वहां। ऐसे ही उत्तर प्रदेश वाले नहीं लेते हैं और जब जब उनके प्रस्ताव आएंगे हम देंगे। मध्य प्रदेश और बाकी कुछ राज्य ऐसे हैं जो ये योजना अपने स्तर पर चलाते हैं, हमारे यहाँ कोई प्रस्ताव नहीं भेजते। फिर भी मैं एक बात बताना चाहता हूं कि हरियाणा को पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति, प्री मैट्रिक तो मैंने कहा कि वो अपनी योजना चलाते हैं, हमसे कोई मांग नहीं करते हैं, परंतु पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के रूप में हमने 2015-2016 में 68.67 करोड़ रुपए उनको जारी किए हैं। प्री मैट्रिक स्कीम के अंतर्गत हरियाणा सरकार को भी हमने जो नेशनल एलोकेशन होता है 32.80 करोड़ की राशि दी है। मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि अगर वो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप भी अपने प्रदेश में लेना चाहते हैं तो संबंधित राज्य सरकार को कहें, राज्य सरकार हमको प्रस्ताव भेजेगी तो निश्चित रूप से हम धनराशि उपलब्ध कराने का काम करेंगे। प्राइवेट सेक्टर के बारे में यहां भी चर्चा हुई है कि सरकार अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी वर्ग के लोगों को आरक्षण देने की पक्षधर है और वो हर क्षेत्र में देने की हमारी कोशिश है। पिछली सरकार ने एक कमेटी बनाई थी, वो कमेटी काम कर रही है। उस कमेटी का प्रतिवेदन आएगा तो हम विचार करेंगे और नहीं तो हम भी वातावरण बनाने में सहयोग देंगे। मैं आप सबसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप कारपोरेट जगत में, उद्यमिता के क्षेत्र में वातावरण बनाने की कोशिश करें और वो अगर कहे कि हम हमारे क्षेत्र में भी आरक्षण देने के लिए तैयार हैं तो सरकार भी विचार करने के लिए तैयार है। हमको इसमें कोई कठिनाई नहीं है। जी
रहने दो, छोड़ो छोड़ो, उसको जवाब नहीं देना, देना देना नहीं है,
सभापति महोदय, सरकार की नीयत साफ है, नीति भी साफ है। हम अंबेडकर जी के प्रति प्रतिबद्धता व्यक्त करते हैं, संविधान में उल्लेखित प्रावधानों का योजना बनाकर अमल करते हैं। जो ऐसा प्रश्न करते हैं, मैं उनसे पूछता हूं, 60 साल तक उन्होंने क्यों नहीं किया, क्यों, कौन दोषी है उसके लिए? आज हमको दोष देते हैं और अभी भी मैं कहता हूं वातावरण बनाने में हमको सहयोग करें, हम निश्चित रूप से प्रयास करेंगे।
अरे बैठो बैठो।
रहने दो, उधर छोड़ो।
किसी प्रकार का कोई रिजर्वेशन समाप्त करने की कोई बात दिलो दिमाग में नहीं है।
आरक्षण है, रहेगा।
बस कर, बह जा,
सरकार की यही नीति है और यही नियत है। बाकी लोगों के मन में कुछ दुराभाव हो तो अपने ढंग से जो सोचना है वो सोचते रहे।
काय को बीपी बढ़ा रहा है।
सभापति महोदय, मुझे हमारे संसदीय कार्य मंत्री जी ने कहा था कि आप 15-20 मिनट से ज्यादा समय मत लेना। आप अगर अनुमति दें तो मैं बजट वाइज और बहुत सारे आंकड़े मेरे पास है वो दूं, और नहीं तो मेरी बात समाप्त करता हूं। धन्यवाद।